मैं rameshbadoni कक्षा 12 फिजिक्स में आज करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के कुछ न्यूमेरिकल पर बातचीत करूँगा। आइए शुरू करते हैं प्रश्न से। जो आंकिक प्रश्न है, संलग्न परिपथ में बिंदुओं ए तथा बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। और जो परिपथ है वो इस प्रकार से है। बिंदु ए, ये यहाँ पर दूसरा प्रतिरोध, ये तीसरा प्रतिरोध और ये बिंदु बी। तीसरे प्रतिरोध से एक और प्रतिरोध यहाँ पर समांतर क्रम में जोड़ा गया और इसी तरह से दूसरे प्रतिरोध से एक और प्रतिरोध को यहाँ पर तीसरे प्रतिरोध के साथ जोड़ा गया और यहाँ पर प्रत्येक प्रतिरोध 10 ओम के दिए गए हैं। अब आपको इसका हल निकालना है, यानी तुल्य प्रतिरोध कितना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इनको अपने कन्वेंस के लिख देते हैं R one, R two, R three, R four, R five. जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है चित्र से कि आर फोर और आर फाइव समांतर क्रम में हैं, तो इनके बीच का तुल्य प्रतिरोध हम मान लेते हैं, मान लीजिए कि वो आर डैश है, तो one upon R dash equal to हो गया one upon R four plus one upon R five. इनकी वैल्यूज रख दीजिए one upon ten plus one upon ten, LCM ले लीजिए और सॉल्व कर लीजिए। तो ये हो गया हमारे पास कितना, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड या one by two, one by five sorry. तो ये सॉल्व करके हमारा आ गया R dash is equal to five ohm. अब हमारे पास ये आर फोर और आर फाइव का मान जो है वो पाँच ओम आ गया आर डैश के रूप में। तो हम इस सर्किट को और सिंपल कर देते हैं और यहाँ पर हमारा ये दस ओम ही है, ये भी दस ओम है और ये अब हमारा पाँच ओम हो गया। और जबकि ये जो है हमारा ये प्रतिरोध को अभी हम फिर से यहाँ पे सॉल्व करेंगे, जो are to प्रतिरोध है दस ओम का। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ये क्या हो गया कि आपका जो ये are to था ये और यहाँ पर जो आपका आर थ्री और आर डैश बन गया है, इनका जो क्रम है वो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर आर थ्री, आर डैश और are to क्या हो गए हैं, वापस समांतर क्रम में है और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो पहले हम सबसे पहले करेंगे आर थ्री और आर डैश को, क्योंकि ये श्रेणी क्रम में है। तो ये हमारे इनके बीच का तुल्य प्रतिरोध सीधा हो जाएगा क्या, मान लीजिए उसे हमने आर डबल डैश कह दिया, तो आर डबल डैश बराबर हो गया R dash plus R three. इनको हम ऐड करेंगे तो कितना हो गया टेन प्लस फाइव, तो ये हमारा हो गया फिफ्टीन ओम। इसी तरह से अब हमारे पास ये सर्किट और सिंपल हो गया। जो आर वन से जुड़ के मान आया है वो आर थ्री और आर डैश तो हो गया हमारा कितना फिफ्टीन, यानी वो आर डबल डैश का मान हो गया। और यहाँ पर जो है हमारा are to ten ohm लगा हुआ है, तो ये फिर वापस दोनों जो है हमारा are to और आर डबल डैश समांतर क्रम में हो गए। तो अब हम इनको भी क्या कर लेते हैं, पुनः समांतर क्रम का फॉर्मूला लगाते हुए सॉल्व कर लेते हैं। तो are to और आर डैश समांतर क्रम में होने की वजह से यहाँ पर हम इसका फॉर्मूला लाएंगे। मान लीजिए वो आर थ्री डैश है तुल्य प्रतिरोध, तो आर थ्री डैश हमारा यहाँ पे लिखेंगे जो है वो बराबर किसके हो जाएगा, R two plus R dash, यानी इसको समांतर क्रम में लिखेंगे one upon R two plus one upon R two dash. तो इनकी वैल्यूज हमारे पास क्या हो गई, one upon ten plus one upon fifteen. इसको सॉल्व कर लेंगे, एलसीएम हो जाएगा हमारा कितना यहाँ पे थर्टी, और ये टेन थ्री जा थर्टी और फिफ्टीन टू थर्टी, तो फाइव अपॉन थर्टी। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा वन अपॉन सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारा कितना सिक्स ओम। ठीक है, तो अब हमारा ये सर्किट और सिंपल हो गया। ये वन बाय वन आपको भी कर, करना है, एग्जाम में भी आप इसी तरह से इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारे पास आर वन और ये जो दोनों जो क्या आए थे ये था आर ट्रिपल डैश, तो ये हो गया हमारे पास सिक्स ओम। तो इसको हम जोड़ लेते हैं, तो जो अब हमारे पास सर्किट में कुल तुल्य प्रतिरोध का मान आएगा वो हो गया आर वन वो आर थ्री डैश जो श्रेणी क्रम में है। तो इस मान को हम यहाँ पर श्रेणी क्रम के फॉर्मूले से सॉल्व कर लेंगे। तो हमारे पास ये हो गया तुल्य प्रतिरोध, ठीक है, वो R one plus R three dash के बराबर होगा। तो ये हो गया हमारे पास कितना ten ohm plus six ohm, तो ये हो गया सिक्सटीन ओम। तो कुल प्रतिरोध हमारा सिक्सटीन ओम हो गया। तो इस तरह से जो है हम कह सकते हैं कि ए और बी के बीच का तुल्य प्रतिरोध है वो सिक्सटीन ओम है। ठीक है।
अब हम इसी तरह से एक अगला न्यूमेरिकल करते हैं। मान लीजिए कि किसी तार के लिए सिरों पर 12 वोल्ट का विभवांतर स्थापित किया गया है। 900 जूल ऊर्जा प्राप्त करने के लिए कितना आवेश तार से होकर गुजरना चाहिए या बहना चाहिए? यदि इस आवेश के बहने में एक मिनट का समय लगे तो तार में बहने वाली वैद्युत धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो हल करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास दिया है सिरों के बीच का पोटेंशियल 12 वोल्ट और वहाँ पर जो एनर्जी खर्च होती है या प्राप्त होती है वो है 900 जूल। हमें करंट वहाँ पर कितनी है वो ज्ञात करनी है। तो हमें ये भी दे रखा है कि वहाँ पर कितना आवेश वहाँ से होकर गुजरेगा, तो हम यहाँ पे निकाल लेंगे Q is equal to W upon V। तो हम पास W is equal to Q V वाला फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे। तो ये हो गया हमारे पास कितना, नाइन हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व। तो ये हमारे पास हो गया सेवेंटी फाइव कूलाम, यानी इतना आवेश वहाँ पर होगा। और टाइम हमें दे रखा है एक मिनट, तो एक मिनट में कितनी धारा वहाँ प्रभावित होगी, तो हमें पता है धारा का जो मान होता है वो आवेशों की प्रवाह दर के बराबर होता है। तो हम लिख सकते हैं Q is equal to I into T। तो ये I is equal to हो गया Q by T। Q हमने कैलकुलेट कर लिया सेवेंटी फाइव कूलम।
और टाइम हमें दे रखा है वन मिनट, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे सेकंड में, ठीक है, सिक्सटीन टू सिक्सटी। तो यहाँ पर क्योंकि हमारे पास मिनट ही है, सिक्सटी हमने रख लिया वैल्यू। ये हो गया हमारे पास सॉल्व करके 1.25 एम्पियर, तो इतनी करंट वहाँ पे फ्लो करेगी। एक और न्यूमेरिकल ले लेते हैं। इस तरह के न्यूमेरिकलों को आप कर लीजिए, एक नंबर में भी छोटे छोटे न्यूमेरिकल आते हैं और थोड़ा ट्रिकी होते हैं जो आपको समझने की आवश्यकता है। तो हम यहाँ पर एक दूसरा न्यूमेरिकल लेते हैं। किसी सेल से 0.6 एम्पियर धारा लेने पर उसका टर्मिनल वोल्टेज या टर्मिनल विभवांतर 1.6 वोल्ट तथा 0.8 एम्पियर धारा लेने पर 1.3 वोल्ट हो जाता है। सेल का विद्युत वाहक बल तथा आंतरिक प्रतिरोध यानी सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो आइए, जैसे कि हमें दिया है यहाँ पे पहले केस में कि I का मान 0.6 एम्पियर करंट और उस समय जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 1.6 वोल्ट है। तो फॉर्मूला है V is equal E minus I R. E वहाँ पर विद्युत वाहक बल है तो ये हो जाएगा 1.6, E हमें निकालना है माइनस आई 0.6 और आर। तो यहाँ पर एक समीकरण होगी। और इसी तरह से दूसरे केस में यहाँ पर भी हमें I is equal to zero point eight ampere दिया हुआ है और पोटेंशियल डिफरेंस 1.3 वोल्ट दिया हुआ है। वो फॉर्मूला लगाएंगे V is equal to E minus I R, तो ये होगा 1.3 E minus zero point eight R। तो ये दो लीनियर इक्वेशन बन गई आपके पास, वन एंड टू। तो इक्वेशन वन और टू को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो समीकरण एक और समीकरण दो को घटाने पे या हल करने पे तो ये हमारे पास क्या हो गया? 1.6 is equal to E minus zero point six R और दूसरी इक्वेशन 1.3 E minus zero point eight R ये हमारा घटाने पे क्या हो जाएगा? ये वैल्यूज कट जाएँगी, ये बच जाएगा हमारे पास 0.3 और ये हो गया हमारे पास 0.2 आर. तो हम यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे, तो ये हो गया हमारे पास कितना? 0.3 डिवाइडेड बाई 0.2, तो ये 1.5 ओम। तो इस तरह से हमारे पास आंतरिक प्रतिरोध आ गया। अब हम इस आर का मान जो है किसी भी समीकरण में रख देंगे। मान लीजिए हमने वन में रखा तो ये हो गया 1.6 E minus zero point six into R one point five, तो ये हमारे पास कितना हो गया? फिफ्टीन सिक्स यानी ये हो गया 90 और उसका वैल्यू रख के सॉल्व कर दिया तो ये हो गया point nine. E is equal to हमारे पास हो गया 1.6 plus zero point nine is equal to two point five volt. तो इस तरह से आर निकल गया और ई निकल गया। अब हम एक और प्रॉब्लम ले लेते हैं। एक तार में 20 माइक्रो एम्पियर की विद्युत धारा 30 सेकंड तक प्रभावित होती है या बहती है। ज्ञात कीजिए। नंबर वन, तार में स्थानांतरित आवेश। दूसरा, तार में स्थानांतरित इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो इसे हल कर लेते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एक मार्क्स का। आप यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ करेंगे I is equal to Q by T. तो यहाँ पर जैसे कि हमने माइक्रो एम्पियर दिया है उसको कन्वर्ट कर दिया twenty into ten power minus six ampere और टी टेन थर्टी सेकेंड है। तो पहले हम आवेशों को ज्ञात कर लेते हैं, आवेश का मान ज्ञात कर लेते हैं। Q is equal to I T. तो हमारे पास आई और टी का मान पता है twenty into ten power minus six into thirty.
तो सॉल्व करके हो गया six hundred ten power minus six या six into ten power minus four coulomb. इसी तरह से हम ज्ञात कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमें पता है, ये भी Q is equal N E होता है। तो यहाँ पर इस फार्मूला का यूज़ करते हुए हम लिख सकते हैं एन बराबर Q बटे ई, और Q का मान हमें पता है six into ten power minus four, और E यानी एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है one point six into ten power minus nineteen coulomb. इस वैल्यू को हम यहाँ पे रख लेंगे, इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आएगा three point seven five into ten raise power, ये हो गया आपका माइनस फोर और ये नाइनटीन, तो ये फिफ्टीन, तो इतना वहाँ पर आवेश हो गया। ऐसे ही हम छोटी छोटी प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपना बड़ी प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं। तो एक और प्रॉब्लम ले लेते हैं कि मान लीजिए हमें दिया है 600 वॉट और 120 वोल्ट का एक हीटर है, उसके लिए तार का जो प्रतिरोध है वो ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम सिंपल फार्मूला क्या लगाएँगे, पहले जो दिया है वो लिख लें, power 600 watt, voltage 120 volt. तो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं power is equal to V into I, और हम इसको भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर पावर से भी हम निकाल सकते हैं। तो V का मान रखेंगे V is equal to I R, तो I is equal to हो गया V by R, तो ये हो गया हमारा V square over R. तो ये V हमें पता है, R हमें निकालना है, P हमें दिया हुआ है। तो ये हो गया हमारा 120 twenty into one twenty divided by R हमें ज्ञात करना है, और पावर हमें पता है कि ये किसके बराबर है, 600 वाट। तो इसे सॉल्व करेंगे, ये हमारे पास हो जाएगा R is equal to one twenty into one twenty divide by हमारा 600। सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा कितना, 24 ओम। तो सिंपल इस तरह से हम करते रहेंगे। ऐसे ही कुछ एक छोटी प्रॉब्लम और ले लेते हैं कि मान लीजिए 240 वोल्ट पर हमें दिया हुआ है एक 200 वाट का कोई बल्ब और इस बल्ब को जब प्रज्वलित करते हैं या ऑन रखते हैं तो इससे तो इसका प्रतिरोध ज्ञात करना है। जब हमें दिया है कि यह बल्ब जो है, इसका जो प्रतिरोध है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर बल्ब के प्रतिरोध का 10 गुना हो तो प्रज्वलित यानी ऑन कंडीशन में बल्ब के फिलामेंट का तापमान 2000 डिग्री सेल्सियस होने पर तंतु के प्रतिरोध ताप गुणांक की गणना कीजिए। ये वही है जो हमने पहले पढ़ा था कि टेम्परेचर और प्रतिरोध में क्या संबंध है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो जो दिया है नोट कर लें कि दिया हमें क्या है, 240 वोल्ट और पावर उसकी 200 वाट। अब हम यहाँ पर इसको देख लेते हैं कि हमें पता है R is equal to V square upon P होता है। तो यहाँ से हमारे पास R की वैल्यू हो जाएगी 240 forty into two forty divided by हमारे पास पावर 200 है। इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो गया हमारे पास 288 ओम, 288 ओम।
अब हम ये भी जान लेते हैं कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर मान लीजिए प्रतिरोध are not है तो हम एक फार्मूला यूज़ कर लेंगे जो हमने पहले भी पढ़ा हुआ है और प्रश्न के अनुसार यहाँ पर मानों को यूज़ कर लेंगे। तो हमारे पास ये हो जाएगा R T is equal to ten R naught, ये तो दिया हुआ है। यहाँ पर टी हमारे पास टू थाउजेंड डिग्री सेल्सियस है, तो ये हमारे पास हो गया R T is equal to R naught one plus alpha T. Formula हमारे पास होता है, अल्फा ताप गुणांक होता है, तो ये हो गया हमारे पास R T is equal to ten R naught के वन प्लस अल्फा टी के, अल्फा हम निकालना है तो हमारे पास ये हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लेंगे, ten minus one is equal to alpha T, और हम इसको कह सकते हैं ये हो गया हमारे पास alpha is equal to nine by T, और ये हमारे पास हो गया नाइन अपॉन टी का वैल्यू हमें पता है टू थाउजेंड डिग्री सेल्सियस, तो ये हो गया four point five into ten power minus three पर डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह से हमारे पास तापमांक ज्ञात हो गया।
इस तरह से एक प्रॉब्लम और ले लेते हैं। प्रॉब्लम है 15 मीटर लंबे एक छः गुणा दस की घात माइनस सात मीटर स्क्वायर प्रस्थ वाले तार के उपक्षणीय धारा प्रवाहित की गई है और उसका प्रतिरोध पाँच ओम मापा गया। तो प्रायोगिक तार पर तार के पदार्थ की प्रतिरोधकता क्या होगी? तो जैसे कि हमें यहाँ पे दिया है कि तार की लंबाई L बराबर पंद्रह मीटर, तार की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A बराबर छः गुणा दस की घात माइनस सात मीटर और तार का प्रतिरोध R बराबर पाँच ओम और तार की प्रतिरोधकता हमें यहाँ पर ज्ञात करनी है। तो हम इसे सॉल्व करेंगे। जैसे कि हमें पता है प्रतिरोधकता का फॉर्मूला के लिए हमारे पास होता है R बराबर रो एल बटे ए। तो इस सूत्र से हमारे पास रो का मान हो जाएगा रो बराबर आर ए अपॉन एल। तो यहाँ पर हम इन मान को रख लेंगे तो रो बराबर हो जाएगा आर हमारे पास पाँच ओम है और हमारे पास जो है ए का मान जो है वो six into ten power minus seven metre है और हमारे पास जो है आर का मान पाँच ओम दिया हुआ है और तार की लंबाई पंद्रह मीटर दी हुई। तो हमने इन मानों को यहाँ पे रख दिया, इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास बराबर आ जाएगा दो गुणा दस की घात माइनस सात ओम मीटर। तो यहाँ पर हमने जो रो का मान है तार के पदार्थ की प्रतिरोधकता है उसे ज्ञात किया, जिसका मान आया दो गुणा दस की घात माइनस सात ओम मीटर।
इसी तरह से हम एक और न्यूमेरिकल ले लेते हैं। यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि 8 वोल्ट विद्युत वाहक बल की एक संचायक बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम है और उसे श्रेणी क्रम में 15.5 ओम के प्रतिरोधक का प्रयोग करके 120 वोल्ट के डीसी सोर्स से चार्ज किया गया। तो चार्ज करते समय बैटरी का टर्मिनल वोल्टेज क्या होगा ये याद करना है और ये भी बताना है कि चार्जकारी परिपथ में जो प्रतिरोधक है उसका श्रेणी क्रम में लगाने से क्या उद्देश्य है, यानी जो प्रतिरोध श्रेणी क्रम में लगा हुआ है उसका क्या यूज यहाँ पर है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर टर्मिनल वोल्टेज ज्ञात करने से पहले हमें दिया क्या है वो देख लेते हैं। टर्मिनल वोल्टेज का जो सूत्र है वो हमारे पास होता है V बराबर E plus I R. तो I हमें जो करंट है उसका मान दिया है और यहाँ पर जो E है वो हमें पता है। हमें टर्मिनल वोल्टेज V ज्ञात करना है। आंतरिक प्रतिरोध हमारे पास यहाँ पर दिया हुआ है 0.5 ओम। तो हम इस वैल्यू को यूज करते हुए जो है जो हमारे पास दी हुई है E बराबर आठ वोल्ट, आर बराबर 0.5 ओम, इसका यूज करते हुए हम देखें इस सर्किट में तो ये सर्किट कुछ इस तरह से दिखेगा कि जो 8 वोल्ट का यहाँ पर बैटरी सोर्स है उस पर 0.5 ओम का रेजिस्टेंस है और वहाँ पर जो लोड रेजिस्टेंस लगा हुआ है वो पंद्रह दशमलव पाँच ओम का है और जो डीसी सोर्स जहाँ से करंट ड्रॉ कर रहा है वो 120 वोल्ट का है। तो यहाँ पर इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे V is equal to E plus I R. तो हमारे पास यहाँ पर जो I का मान होगा अगर हम इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे तो हम देख भी रहे हैं यहाँ पे ये दोनों रेजिस्टेंस, एक इंटरनल रेजिस्टेंस और एक लोड रेजिस्टेंस दोनों श्रेणी क्रम में है, तो ये दोनों जुड़ जाएँगे। और जो यहाँ पर हमारे पास जो वोल्टेज ड्रॉप है वो, वो हम देख लेंगे कि हमारे पास टोटल जो वोल्टेज है वो 120 है E माइनस we, यानी V हमारे पास यहाँ पर आ, कितना है 8 वोल्ट है। तो अगर हम इसको यहाँ पर यूज़ कर लेंगे तो ये हो गया 120 minus eight divided by fifteen point five plus zero point five. इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो गया एक सौ बारह बटे सोलह और ये बराबर हो गया सात एम्पियर। तो जो धारा यहाँ पर है वो है सात एम्पियर। तो अब हमारे पास V का मान हो जाएगा V बराबर E plus I R. हमारे पास पता है कि जो हमारे पास वोल्टेज थी वो E का मान यहाँ पर हमने आ, ले लिया एट और प्लस, तो ये हमारा हो गया I सात एम्पियर की धारा हमने कैलकुलेट की इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये इंटरनल रेजिस्टेंस है। तो ये जो वोल्टेज होगी ये होगी हमारे पास 11.5 वोल्ट। यहाँ पर ये पूछा गया कि जो हमारा रेजिस्टेंस है वो जो चार्जकारी परिपथ में उसको श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ा गया है। तो जैसे कि आप जानते ही हैं कि श्रेणी क्रम में जोड़ने का मतलब है कि यहाँ पर जो भी करंट ये यहाँ से निकलेगी, जो भी सर्किट की जो करंट होगी उस करंट को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास यानी डिवाइस जो भी यहाँ पर होगी वो डैमेज ना हो, इसलिए रोड लोड रेजिस्टेंस को बड़ा लगाया गया है ताकि वहाँ पर जो है करंट को वो नियंत्रित कर सके।